पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जी आजकल हिमाचल दौरे पर हैं। बड़े ही दुर्भाग्य की बात है कि जगत प्रकाश नड्डा जी तूफानी दौरे तो कर रहे हैं, पर उन्होंने जो क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर है उसकी कभी सुध नहीं ली। आज क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर में अव्यवस्थाओं की का अंबार है। क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर लगभग डेढ़ वर्षों से एक एमडी मेडिसिन के लिए तरस चुका है। रेडियोलॉजिस्ट का पद भी यहाँ पर खाली चल रहा है। हमारी मातृशक्ति को, माताओं बहनों को अल्ट्रासाउंड करने के लिए निजी अस्पतालों का रुख करना पड़ रहा है। बिलासपुर में तो स्थिति ऐसी है कि निजी अस्पताल भी जो जि, जित, निजी अस्पताल भी पूरे के पूरे अल्ट्रासाउंड दिन में नहीं कर पा रहे हैं। आजकल जो एनेस्थीसिया की मशीन है वो भी पिछले बहुत समय से खराब चल रही है। साथ में जो आ, को ठेका जो निजी लैब को दिया गया है वहां पर भी दो बजे के बाद दोपहर में कोई टेस्ट नहीं हो रहा है और जो टेस्ट हो भी रहे हैं उनकी रिपोर्टें दो और तीन तीन दिनों के बाद आ रही है। हमारी प्रदेश सरकार से मांग है कि जल्द से जल्द क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर की स्थिति को सुधारा जाए। क्षेत्रीय अस्पताल की स्थिति को सुधारने के लिए बिलासपुर युवा कांग्रेस कल से अस्पताल प्रशासन के बाहर क्रमिक भूख हड़ताल पर बैठने जा रही है और यह भूख हड़ताल लगातार 24 घंटे जारी रहेगी और हमारी ये भूख हड़ताल तब तक रहेगी जब तक जो प्रदेश की गूंगी बहरी सरकार है वो जागेगी नहीं और जो क्षेत्रीय अस्पताल बिलासपुर है वहां पर जो हमारी मांगे हैं, प्रमुख मांगे हैं, उनको पूरा नहीं करेगी, तब तक ये हड़ताल हमारी जारी रहेगी। धन्यवाद।